हाय फ्रेंड्स, welcome और welcome back to my channel. Friends, क्या आपको पता है कि आम तौर पर हमारे बालों की लंबाई एक महीने में एक सेंटीमीटर तक बढ़ती है, लेकिन वहीं पे अगर आप अपने बालों में castor oil यानी कि अरंडी का तेल लगाना शुरू करते हैं तो आपके बालों की लंबाई एक महीने में तीन सेंटीमीटर तक बढ़ सकती है। यानी कि castor oil लगाने से आपके बालों की तीन गुना ज़्यादा ग्रोथ हो सकती है। इतना ही नहीं फ्रेंड्स, castor oil लगाने से आपके बाल जल्दी सफ़ेद भी नहीं होते, प्लस ये हेयर फॉल को भी कंट्रोल करता है। सिल्की, शाइनी और चमकदार बाल हर किसी को पसंद होते हैं, लेकिन आजकल के केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट की वजह से और अलग-अलग केमिकल बेस्ड हेयर कलर की वजह से हमारे बालों की चमक कहीं खो जाती है। तो इस केस में भी castor oil आपके खोए हुए बालों की चमक को वापस लौटाने में आपकी मदद करता है, क्योंकि castor oil में बहुत ज़्यादा मात्रा में मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि एक शाइनिंग एजेंट की तरह काम करता है। सर्दियों का टाइम है और बालों का झड़ना, डैंड्रफ, स्कैल्प इरिटेशन, स्कैल्प में खुजली, जलन जैसी बहुत सारी हेयर प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। तो इस केस में भी castor oil आपको बहुत फ़ायदा करता है। लेकिन फ्रेंड्स, castor oil के ये सारे ही फ़ायदे आपको तभी मिलेंगे जब आपका castor oil 100% प्योर हो, प्लस आपको castor oil को बालों में सही तरीके से अप्लाई करने का मेथड पता हो। 90% लोगों को नहीं पता रहता है कि castor oil को किस तरीके से बालों में अप्लाई करना है और वो गलत तरीके से castor oil को अप्लाई करते हैं, जिस वजह से उनको वो रिजल्ट नहीं मिल पाते जिसकी कि वो उम्मीद करते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि castor oil को यूज़ करने का सही मेथड क्या है, सही तरीका क्या है, जिससे कि आपको इसका मैक्सिमम से मैक्सिमम रिजल्ट मिले। प्लस अगर आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है, बहुत ज़्यादा डैंड्रफ, रूसी या स्कैल्प इरिटेशन की प्रॉब्लम आपको हो रही है, तो castor oil में आपको क्या मिला के यूज़ करना है जिससे कि आपको इन सभी प्रॉब्लम से छुटकारा मिले और आपकी हेयर की अच्छी ग्रोथ हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं करने वाली हूँ अपना castor oil हेयर मसाज और यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं किस तरीके से castor oil को अपने बालों में यूज़ करती हूँ और मुझे इससे क्या-क्या फ़ायदे हुए हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहली चीज़ कि जब भी आप अपने लिए कोई castor oil ख़रीदें, मेक श्योर कि वो castor oil 100% प्योर हो, नेचुरल हो, किसी अच्छी ब्रांड का, अच्छी क्वालिटी का ही castor oil आपको ख़रीदना है, तभी वो आपको फ़ायदा करेगा। अदरवाइज़ मार्केट में बहुत सारे फेक castor oil भी हैं जो कि castor oil के नाम पे जिनमें भर भर के केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं और जब आप ऐसे ऑयल को अपने बालों में अप्लाई करते हैं तो आपके बालों में फ़ायदे की जगह नुकसान करना शुरू कर देती है। अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मैं कौन सा castor oil अभी यूज़ कर रही हूँ, तो मैं अभी यूज़ कर रही हूँ ये Rey Naturals का 100% pure natural virgin and cold press castor oil, जो कि मुझे काफ़ी रिसर्च के बाद सबसे बेस्ट castor oil लगा है इन द मार्केट.
क्योंकि इस ऑयल को बनाने के लिए गुजरात की हाई क्वालिटी कैस्टर सीड्स का यूज़ किया जाता है। प्लस सीड्स को ऑयल से निकालने के लिए कोल्ड प्रेस मेथड का यूज़ किया गया है, जो कि इस ऑयल को और भी ख़ास बनाता है। इन सबसे पहले जिन लोगों को नहीं पता कि कोल्ड प्रेस मेथड क्या होता है, तो उनको पहले मैं बता दूं कि नॉर्मली जब भी सीड्स से ऑयल निकाला जाता है तो पहले सीड्स को गर्म किया जाता है, हीट किया जाता है, then उसको पीस कर उसमें से ऑयल एक्सट्रैक्ट किया जाता है। लेकिन कोल्ड प्रेस मेथड में सीड्स को क्रैश करके उसको पेस्ट में कन्वर्ट किया जाता है, देन उसको बहुत दबाकर बहुत प्रेशर के साथ उससे ऑयल निकाला जाता है, यानी कि सीड्स को हीट नहीं किया जाता। तो इससे फ़ायदा ये होता है कि सीड्स में जो भी विटामिन्स, मिनरल्स एंड एंटीऑक्सीडेंट होते हैं वो लॉस नहीं होते हैं, वो आपको बिल्कुल एक प्योर फॉर्म में मिल जाता है कि आपके बालों को उसका पूरा बेनिफिट मिलता है।
आपको अपना एक्सपीरियंस बताऊँ कि मुझे इस ऑयल से क्या फ़ायदा हुआ है। तो फ्रेंड्स, कोरोना के बाद मुझे बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पे हेयर फॉल हो रहा था। एंड आप देख सकते हैं मेरे पुराने वीडियो में जाकर मेरे बाल आप देख सकते हैं और अभी आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा पतले हो गए हैं। तो आ, मैं इसको ना वीक में तीन बार यूज़ करती हूँ और जब से मैं इसको यूज़ करना शुरू किया है तो मेरा हेयर फॉल जो था वो बहुत हद तक कंट्रोल हो गया है। प्लस अभी सर्दियों का टाइम है तो मुझे बहुत ज़्यादा डेंड्रफ की प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि मेरी स्कैल्प जो है बहुत ज़्यादा ऑयली है, उसमें भी मुझे इस ऑयल से बहुत राहत मिली है। हालांकि मैं इसमें और भी चीज़ें ऐड करके यूज़ करती हूँ जो कि आगे मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगी। ये जो castor oil है ये हंड्रेड परसेंट प्योर है, तो मैंने इसको अपना आईलैशेस पे भी यूज़ करना स्टार्ट कर दिया है जिससे कि मेरी आईलैशेस में भी थोड़ा सा ग्रोथ हो जाए अच्छे से। एंड मैं इसको अपने आईब्रो पर भी लगा लेती हूँ। तो आप भी चाहें तो इसको अपने आईलैशेस की ग्रोथ के लिए या थिक आईब्रो के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। ये बिल्कुल सेफ़ है, ये इतना सेफ़ है कि इस, इसे आप छोटे बच्चों के स्किन पे या उनके हेयर पे भी अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, क्योंकि अभी यहाँ पे बात हो रही है हेयर ऑयल मसाज की कि कैसे आप castor oil को बेस्ट वे में सही तरीके से अपने बालों पे यूज़ कर सकते हैं जिससे कि आपको इसका बेस्ट रिजल्ट मिले। इसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ Rey Naturals का castor oil.
तो मैं यहाँ पे दो चम्मच castor oil लूँगी, लेकिन आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग इसकी क्वांटिटी को घटा या बढ़ा सकते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, castor oil जो होता है ये बहुत ही थिक और स्टिकी यानी कि चिपचिपा होता है, तो इसे ऐसी डायरेक्ट बालों में अप्लाई नहीं किया जा सकता। जब भी आप castor oil अपने बालों में अप्लाई करें तो इसके लिए हमें एक कैरियर ऑयल की भी ज़रूरत होती है जो कि इसकी कंसिस्टेंसी को भी बैलेंस करे, प्लस जो बालों में ईजिली अप्लाई भी हो जाए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे कोकोनट ऑयल सबसे बेस्ट कैरियर ऑयल माना जाता है castor oil के साथ। एंड कोकोनट ऑयल के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ये Rey Naturals का ही pure virgin and cold press coconut oil, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए ना तो क्वालिटी के साथ हमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। और Rey Naturals का ये कोकोनट ऑयल सबसे बेस्ट कोकोनट ऑयल है। प्लस कोकोनट ऑयल के अपने बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। सभी को पता है फ्रेंड्स कि कोकोनट ऑयल बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन ई और फैटी एसिड होते हैं जो कि हमारे बालों को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, हेल्दी बनाते हैं। इसमें anti fungal, antioxidant, anti bacterial, antiviral गुण हैं जो कि आपके बालों को न सिर्फ चमकदार और मुलायम बनाएगा बल्कि आपके बालों से जुड़ी हर प्रॉब्लम को ये दूर करेगा। तो मैं यहाँ पे इसके लिए यूज़ करूँगी दो चम्मच कोकोनट ऑयल।
दोनों ही ऑयल्स को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। एंड now friends, मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ Rey Naturals का ही tea tree essential oil. Tea tree oil मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स, एक तो इससे बालों की ग्रोथ बहुत तेज़ी से होती है, प्लस ये बालों को मजबूत और चमकदार भी बनाता है। इसके साथ ही ये स्कैल्प हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। स्कैल्प में जो एलर्जी हो जाती है, डेंड्रफ, खुजली, जलन, ये सारी प्रॉब्लम्स होती हैं स्पेशली विंटर में। तो यहाँ पे टी ट्री ऑयल जो है वो एक बहुत ही ज़बरदस्त काम करता है इसके ट्रीटमेंट के लिए। एंड टी ट्री ऑयल को फ्रेंड्स कभी भी डायरेक्ट बालों पे अप्लाई नहीं किया जा सकता, तो इसे हमेशा तीन अलग-अलग ऑयल के कॉम्बिनेशन के साथ ही यूज़ किया जाता है। तो मैं यहाँ पे दो से तीन ड्रॉप टी ट्री ऑयल के लूँगी। आओ अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ Rey Naturals का ही rosemary essential oil. And rosemary oil के फ्रेंड्स बहुत सारे फ़ायदे हैं, स्पेशली ये हेयर फॉल को कंट्रोल करता है, प्लस ये बालों में शाइन भी ऐड करता है। मैं यहाँ पे रोज़मेरी ऑयल के दो से तीन ड्रॉप इसमें ऐड करूँगी। अब हमें इन चारों ही ऑयल्स को अच्छे से मिक्स कर लेना है।
Now this oil is ready to apply और मैं अब अच्छे से इस ऑयल की मसाज अपने स्कैल्प पे करूँगी।
फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहती हूँ कि इस ऑयल को अप्लाई करने से पहले आप चाहें तो इसे माइक्रोवेव में हल्का गुनगुना कर लें। मैंने इसलिए इसे गुनगुना नहीं किया क्योंकि इसमें जो कोकोनट ऑयल था वो सॉलिड फॉर्म में था, जो कि आपको पता है कि यूजुअली विंटर में कोकोनट ऑयल जम जाता है। तो उसे मेल्ट करने के लिए मैंने उसकी बॉटल को हॉट वाटर में पहले ही रख दिया था, जिस वजह से ये ऑयल ऑलरेडी गर्म था, तो मुझे एक्स्ट्रा इस ऑयल को गर्म करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। एंड फ्रेंड्स, मसाज आपको बहुत हल्के हाथों से अपने स्कैल्प पे करनी है, बहुत ज़्यादा रगड़ के आपको मसाज नहीं करना है। ऐसे करने से आपके बालों की जड़ें बहुत कमज़ोर हो जाएंगी और हेयर फॉल भी आपको ज़्यादा होगा। तो ध्यान रहे कि आपको जो मसाज करनी है वो बहुत ही लाइट प्रेशर के साथ करनी है। इसके साथ ही आपको ऑयलिंग पूरे सर में अच्छे से अप्लाई करनी है, जड़ों से लेके सिरे तक।
तो फ्रेंड्स, मेरी हेयर ऑयलिंग तो आज के लिए कंप्लीट हो चुकी है। यूजुअली मैं इस ऑयल को नाइट में ही अप्लाई करती हूँ और रात भर के लिए सर पे लगा के रखती हूँ। मॉर्निंग में मैं शैम्पू से वॉश कर लेती हूँ और मैं आपको भी यही रिकमेंड करूँगी। लेकिन अगर आप इसे दिन में यूज़ करते हैं तो कम से कम तीन घंटे आपको इस ऑयल को अपने बालों में लगा के रखना है, उसके बाद ही आप किसी हर्बल शैम्पू से अपने बालों को वॉश कर लें। इसके अलावा बेस्ट रिजल्ट के लिए मैं इस ऑयल को वीक में तीन से चार बार यूज़ करती हूँ और यही मैं आपको भी रिकमेंड करूँगी। लेकिन अगर आप इसको तीन या चार बार यूज़ नहीं कर पाते हैं तो कम से कम दो बार तो आपको इस ऑयल को वीक में यूज़ करना ही करना है। फ्रेंड, Rey Naturals के ये सारे ही ऑयल्स आप ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। इनके बाय लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगी। अगर आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इनके प्रोडक्ट पे पहुँच जाएंगे।
और मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप एक बार इनके ऑयल्स को ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि ये एक इंडियन ब्रांड है जो कि क्वालिटी प्रोडक्ट बनाते हैं। इनके सारे ही oils chemical free, pure, natural, virgin and cold pressed होते हैं।